सो, नमस्कार दोस्तों, मैं रविराज गोस्वामी और आप देख रहे हैं UPDATE star. स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे, बिकॉज क्या है, काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे हैं कि हमारे यहाँ कोरोना का vaccine आ चुका है और vaccine आने के बाद हम पूरे तरीके से सेफ हो चुके हैं, लेकिन इसके अपोजिट कुछ ऐसा खबर आ रहा है जिस पे डिस्कस करना काफ़ी ज़रूरी है आपके लिए भी और हमारे लिए भी। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। Actually Latin post dot com के मुताबिक एक इकतालीस साल के महिला स्वास्थ्य कर्मचारी को दोस्तों Purtagal के पार्टो शहर में कोरोना का vaccine लगाया गया। कोरोना की vaccine लगाने के 48 घंटे बाद अचानक उस महिला की मौत हो गई। महिला की मौत के बाद वहां पे काफी हड़कंप मचा हुआ है, बिकॉज और भी काफी सारे हेल्थ वर्कर्स को उसके साथ में कोरोना का vaccine लगाया गया, तो वो लोग सोच रहे हैं कि हमारे साथ क्या होगा अब। दोस्तों सोनिया एकेवेडो को 30 दिसंबर को कोरोना का vaccine लगाया गया और 31 दिसंबर को उन्होंने अपने फैमिली के साथ न्यू ईयर का पार्टी सेलिब्रेट किया और अचानक 1 जनवरी को उसके फैमिली वालों के पास कॉल आता है कि आपकी लड़की का डेथ हो चुका है। उसके बाद जो उसके पिता एबिलियो एकोबेडो हैं, उनका कहना है कि मेरी लड़की को पहले से कोई बीमारी या परेशानी नहीं था, फिर भी कैसे कोरोना का vaccine लगने के बाद अचानक उसका मौत हो चुका है। वो वहाँ के गवर्नमेंट्स और जो स्वास्थ्य विभाग है उससे इसका जवाब चाह रहे हैं कि उसका मौत कैसे हुआ, उसका रीजन जानना चाह रहे हैं वो। इसके लिए दोस्तों दोस्तों Purtagal का स्वास्थ्य मंत्रालय उसको इस चीज़ के लिए इन्फॉर्मेशन दे दिया गया है और वहां पे वो जांच भी कर रहे हैं कि कैसे इस महिला का मौत हो गया। दोस्तों मैं बताना चाहूंगा Purtagal की जो जनसंख्या है 1 करोड़ है, लेकिन वहां पे 4,27,000 से ऊपर कोरोना के केसेज सामने आ चुके हैं और 7,000 से ज्यादा लोगों की वहां पे मौत हो चुकी है। दोस्तों जो ये vaccine लगाया गया वो Pfizer कंपनी का vaccine था और वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया कंप्लीट होने के बाद जो वहाँ महिला सोनिया एकोवेडो थी, उन्होंने जानकारी दिया था फेसबुक पर पोस्ट करके कि उन्हें 30 दिसंबर को कोरोना का vaccine लगाया गया। दोस्तों हॉस्पिटल वालों का कहना है कि सोनिया एकोवेडो के अंदर vaccine लगाने के बाद कोई साइड इफेक्ट नहीं दिखा था, जिसके कारण उन्होंने द्वारा कुछ पुष्टि नहीं किया जा रहा है अभी। लेकिन दोस्तों आने वाले टाइम में इस चीज़ का रिसर्च किया जाएगा और मालूम किया जाएगा कि कैसे उसका मतलब डेथ हुआ है। बिकॉज क्या दोस्तों उसके साथ और भी काफ़ी सारे हेल्थ वर्कर्स को कोरोना का vaccine लगाया गया, लेकिन वो अभी पूरे तरीके से ठीक है और उनके अंदर कोई साइड इफेक्ट दिखाई नहीं पड़ रहा है। लेकिन जो दोस्तों इसका मैटर सामने आया Pfizer कंपनी का vaccine है, मैं इस पर कोई सवाल नहीं उठाऊंगा। दोस्तों जो न्यूज़ आया था मैंने आपको बता दिया और इस पर कंप्लीटली ये नहीं कह सकते हैं कि कोरोना का vaccine लगने से उस महिला का मौत हुआ था, क्योंकि दोस्तों ये स्वास्थ्य विभाग है वहाँ का, वो जब तक इस चीज़ को क्लियर नहीं करता है क्यों उसका मौत हुआ था, वो आने वाले टाइम में सामने आएगा कैसे उस महिला का मौत हुआ था। इस चीज़ पर जाँच चल रहा है और जाँच के बाद कंप्लीट मालूम चलेगा कि महिला का मौत कैसे हुआ था। दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।